नमस्कार, मैं गौरी और आप देख रहे हैं Cnews Bharat. जहां एक तरफ योगी सरकार जीरो टॉलरेंस नीति के बड़े-बड़े दावे करती है, तो वहीं एक तरफ सरकार खुद बैठती है, बड़ी-बड़ी योजनाएं और नीति बनाती है। उसी लखनऊ में योगी सरकार की नाक के नीचे ही अवैध कॉलोनी बसाने की व्यवस्था जारी है, जहां नियमों के मुताबिक कॉलोनी बसाने को लेकर बाकायदा बुनियादी व्यवस्थाओं की जानकारी और नक्शा बिल्डर्स को सरकारी महकमे को उपलब्ध कराना अनिवार्य है। बावजूद उसके लगातार नियमों की अनदेखी कर अवैध कॉलोनियां बनाकर जनता को लगातार ठगा जा रहा है। अब जनता जाए तो जाए कहां? मामला आपको बताते चले, ये मामला राजधानी लखनऊ के उत्तर विधानसभा में अंतर्गत आने वाले फैजुल्लागंज वार्ड नंबर दो का है। यहाँ स्थानीय बिल्डर्स द्वारा 25 बीघे में अवैध कॉलोनी बसाते हुए लोगों को ठगा गया और अब वहां के नागरिक गंदगी से परेशान हैं और बुनियादी सुविधाओं के लिए अलग-अलग महकमे के चक्कर लगाते नजर आ रहे हैं। कल Cnews Bharat की टीम ने अपने कार्यक्रम जनता जनार्दन के तहत संबंधित लोगों की समस्याओं को जानने का प्रयास किया। लोगों का गुस्सा यहां सामने निकल कर आया, जिसमें लोगों ने बिल्डर्स पर जमकर आरोप लगाए। पर आरोप लगाना तो ठीक है, पर उन अधिकारियों पर कब कार्रवाई होगी जिनके होने के बावजूद इतनी बड़ी-बड़ी कॉलोनी बिना किसी मानक के बसा दी जाती हैं। देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
जहाँ पर मूलभूत सेवाएं नहीं मिल पा रही हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं पानी भरा हुआ है, कई रोडों पे अभी सीवर नहीं पड़ा हुआ है, बिजली की इतनी समस्या रहती है।
हाँ, पार्षद जी से संपर्क किया गया तो वो यही आश्वासन दिए कि election हो जाने दो, election हो जाने, विधायक जी से अभी कोई संपर्क नहीं हुआ।
अच्छा।
ये कॉलोनी अवैध रूप से डेवलपरों ने डेवलप कर दी। हम लोगों को कोरे आश्वासन दिए कि यहाँ पार्क बनाएंगे, पानी की टंकी बनाएंगे, हॉस्पिटल की जगह छोड़ेंगे, सारा सीवर लाइन करके देंगे, बिजली के खंभे लगाएंगे। मैंने ये लाइट और ये रोड बड़े प्रयासों से शुरुआत में यहाँ पर लेके आए। जो कालीन जो कॉलोनी डेवलपर हैं उनकी टोटल गलती है, जिसकी वजह से यहाँ प्लान जो है वो डिसप्लान्ड है।
जिसने कॉलोनी बनाया है वो यहाँ साल भर में बारह पंद्रह एक मिनट नहीं, आप हैं उनके कार्यकर्ता, बारह से पंद्रह मकान पूछिए बना के बेचते हैं। और रेरा से क्या पास कराया नक्शा? रेरा से नक्शा दो मकान बनाने पर भी नक्शा पास होना चाहिए। क्या आपने रेरा से नक्शा पास कराया?
जनता की बात जनता के साथ इसी कड़ी में पहुंचे हैं राजधानी लखनऊ के फैज़ुल्लागंज द्वितीय वार्ड में। जाने कि यहाँ के हालात, यहाँ की व्यवस्थाओं को, यहाँ की जनता के साथ में कि आखिर व्यवस्थाएं क्या है, दिक्कतें क्या हैं, क्योंकि लगातार यहाँ पर समस्याओं का सामना आम जनता को करना पड़ रहा है। क्या बात है, क्या समस्या है यहाँ की, जिसके लिए आप बता रहे हैं?
छोड़ दीजिए।
यहाँ पर उपस्थित सभी सामान्यगण या जन, जो भी लोग हैं उनका हम स्वागत और अभिनंदन करते हैं। मेरा नाम रितेश कुमार श्रीवास्तव है। मैं फैजुल्लागंज वार्ड नंबर टू का निवासी हूँ और यहाँ पर हमारी गली में जो है सड़क का निर्माण नहीं हुआ है, नालियों का निर्माण नहीं हुआ है और जो भी प्लाट है उसकी साफ़ सफाई कायदे से नहीं है, स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था नहीं है। इसकी वजह से सांप और बिच्छू हमेशा जो है निकल आते हैं घर के सामने, बच्चों को हमेशा खतरा महसूस होता रहता है। इसलिए एक बार हम इस इसके इस इन समस्याओं के निराकरण के लिए हम पार्षद जी से मिल भी चुके हैं। उन्होंने आश्वासन दिया था कि चुनाव के बाद हम इसको ठीक कराएंगे। तो हम इस न्यूज़ चैनल के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि पार्षद जी के पास ही हमारी बात पहुंचे और हमारे गली में सड़क का निर्माण हो सके और स्ट्रीट लाइट बन सके।
क्या इसके लिए विधायक संपर्क किया गया?
नहीं, हाँ,
नहीं किया गया। क्या प्रयास किया गया विधायक के पास पहुंचने का इस बात को लेकर?
नहीं, पार्षद जी से मिले थे, विधायक से नहीं अभी। हम्म, हम्म।
अच्छा, तो पार्षद जी ने कहा था हम समस्या का समाधान कर देंगे।
हाँ, कहे थे कि हम जो है election के बाद चार जून के बाद इसको जो है बनवा देंगे सड़क आपका। हम एप्लीकेशन भी दिए थे उनका, मतलब व्हाट्सएप भी किए थे।
हम्म,
अब उनसे हम हम हमारे गुजारिश है कि सभी लोग इकट्ठा चल के मिला जाए कल या परसों में, जिसकी वजह से हम लोग का सड़क बन सके और स्ट्रीट लाइट लाइट लग सके।
हम्म। चलिए और साथी भी उनसे जानकारी भी ले लेते हैं। कोई और बोलना चाहता है समस्याओं को लेकर? मित्र और आए हैं, बात उठानी बहुत जरूरी है और हम आपकी बात उठाने के लिए आए हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
क्या बोलना चाहेंगे?
अ, मैं सरोज यदुवंशी हूँ, यहीं का मैं निवासी हूँ। अ, मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि सीतापुर रोड से मात्र डेढ़ से दो किलोमीटर अंदर इस कॉलोनी में हम लोग बैठे हुए हैं, जहाँ पर मूलभूत सेवाएं नहीं मिल पा रही हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं पानी भरा हुआ है, कई रोडों पे अभी अ, सीवर नहीं पड़ा हुआ है, अ, बिजली की इतनी समस्या रहती है, जब बारिश होती है तो यहाँ कमर के बराबर तक पानी भर जाता है। तो जो भी जिम्मेदार लोग हैं, मैं उनसे अनुरोध करना चाहता हूँ कि समस्या को इसका निदान करें।
कौन जिम्मेदार है यहाँ का?
अ, हमारे हिसाब से तो जो यहाँ के पॉलिटिशियन हैं, छोटे लेवल पे, चाहे सभासद हो, पार्षद हैं, विधायक हैं, या जो भी लोग हैं, या जो कॉलोनी डेवलप कर रहे हैं ऐसे लोग हैं, वो सबको इस काम करना चाहिए।
जी, पार्षद हैं जी। कॉलोनी डेवलप करने वालों से आपने परिचय यानी इसकी बात की?
हाँ बिल्कुल की है। अ, उसमें यह है कि बहुत सारी रोडें उन्होंने बनाई है ऐसा वो बोलते हैं, लेकिन अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा जो है डेवलपमेंट हो चुका है जो मकानों का है।
जी।
तो मेरे हिसाब से सरकार को ये मुहिम को ध्यान देना चाहिए और काम करना चाहिए।
कॉलोनी की बात की, यहाँ पार्क की व्यवस्था बनाई गई है क्या?
नहीं, कोई पार्क नहीं है यहाँ पे।
कोई पार्क नहीं है यहाँ पर।
नहीं।
क्या बोलेंगे आप?
हम बोलते ये हैं कि हम लगभग नब्बे परसेंट कॉलोनी में मकान बने हुए हैं, अभी तक कोई सीवर की व्यवस्था यहाँ नहीं है।
जी। जी।
और जो सड़कें अधूरी पड़ी हैं, पचास परसेंट सड़कें अधूरी पड़ी हैं जिसमें जल भराव रहता है, कोई निकास नहीं, ना कोई नाली है।
जी। जी। जी।
तो हमारी ये हमारा ये निवेदन है संबंधित अधिकारी से सबसे कि सबसे मेन चीज़ जो सीवर लाइन है उसको डालने का प्रयास किया जाए।
जी।
नालियां हैं, वृक्षारोपण है, सड़क है, ये आम जन समस्याएं हैं, इनको जल्द से जल्द निपटारा किया जाए,
मैंने देखा यहाँ पानी भरा हुआ प्लाट में, जो कि यहाँ पर संक्रामक बीमारी के लिए व्यवस्था बनाई है और यहाँ पर मच्छर भी आते होंगे और मेरे ख्याल से जब बरसात होती होगी तो बढ़ बढ़ा, तो इसके लिए क्या संपर्क किया गया लोगों से?
जिससे बहुत बीमारी के फैलने की संभावना है। बहुत बहुत समस्याएं हैं, बहुत समस्या। हाँ, पार्षद जी से संपर्क किया गया तो वो यही आश्वासन दिए कि election हो जाने दो, election हो जाने।
हम्म, अच्छा,
विधायक जी से अभी कोई संपर्क नहीं हुआ।
संपर्क नहीं हुआ है
विधायक और जो हमारे माननीय सांसद जी हैं, ये सब अगर चाह जाएंगे तो ये कॉलोनी डेवलप हो जाएगी।
जी। सांसद फिर बदल चुके हैं यहाँ के। और बात क्या कहेंगे आप? बोलना चाहेंगे, क्या बोलना चाहेंगे बताइए, छोड़ दीजिए। जी जी,
मैं विपिन वाजपेयी इसी कॉलोनी का अध्यासी हूँ। ये कॉलोनी अवैध रूप से डेवलपरों ने डेवलप कर दी। हम लोगों को कोरे आश्वासन दिए कि यहाँ पार्क बनाएंगे, पानी की टंकी बनाएंगे, हॉस्पिटल की जगह छोड़ेंगे, सारा सीवर लाइन करके देंगे, बिजली के खंभे लगाएंगे।
अच्छा अच्छा,
मैंने ये लाइट और ये रोड बड़े प्रयासों से शुरुआत में यहाँ पर लेके आए। जो कालीन जो कॉलोनी डेवलपर हैं उनकी टोटल गलती है, जिसकी वजह से यहाँ प्लान जो है वो डिसप्लान्ड है। कोई
नहीं, कॉलोनी डेवलपर की गलती है तो आपने इसके लिए उनसे संपर्क किया?
हाँ, कई बार संपर्क किया, यूँ कि आज वो जीवित नहीं है, उनके मुल्तजिम कार हैं, उनके बेटे हैं, अब उनसे फिर दोबारा पुनः मिला जाएगा और कॉलोनी के सब लोग मिलके उनसे फिर कहेंगे।
हम्म, अभी आखिरी टाइम उनसे कब मुलाकात हुई तमाम समस्या को लेकर?
हो गया चार महीने, उसके बाद उनकी डेथ हो गई।
डेथ हो गई है, ठीक है।
जी।
और कोई बोलना चाहता है भाई? बताइए सिंह साहब।
मेरा नाम अजय सिंह है। मैं यहाँ पे करीब पाँच साल से रह रहा हूँ।
जी
जब यहाँ पे सड़क वगैरह कुछ नहीं बनी थी तो यहाँ व्यक्तिगत प्रयासों से विधायक जी के निधि से इस सड़क का निर्माण हुआ, यहाँ लाइटें वगैरह लगी।
जी जी,
अभी स्थिति ये है कि सामान्यतया जब बरसात होती है तो जल भराव की यहाँ पर आप निकल नहीं सकते, इतनी ज़्यादा जल भराव।
बिल्कुल
और पिछले सीजन में मैं और हमारी माताजी, हम लोग दोनों लोग डेंगू से प्रभावित हो गए।
जी, बिल्कुल
सेवा हॉस्पिटल में करीब डेढ़ महीने एडमिट हुए और अभी तक भी उसकी रिकवरी नहीं हो पाई।
जी
तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि कितना पानी की यहाँ प्रॉपर कोई निकास की कोई व्यवस्था नहीं है कि ये आखिर जल जाएगा तो किधर जाएगा।
जी, अच्छा,
भाई घर का पानी जो डेली मर्रा वाला है निकलता है।
जिम्मेदारों की क्या यहाँ व्यवस्था है, जिम्मेदार क्या कहते हैं?
जिम्मेदार से जब चाहे जिस पटल पे हो, जिम्मेदारों से बात जब की जाती है तो वो आश्वासन देते हैं कि हाँ ठीक है, चीज़ों को किया जाएगा, लेकिन कब किया जाएगा ये कोई स्थिति या समय नहीं निकल के आता है कि हाँ।
हम्म
लेकिन अब फिर देखिए साल, दो साल, चार साल, पाँच साल निकल गया, लेकिन प्रॉपर अभी सब यहाँ जो भी डेवलपमेंट हुआ है सब व्यक्तिगत प्रयासों से ही डेवलपमेंट हुआ है।
ठीक है।
जी।
और लोग जान लीजिए, हमारे बुजुर्ग भी बैठे हुए हैं, उनकी जाय भी ले लेते क्योंकि आपने तमाम व्यवस्थाओं को देखा होगा, लंबे समय से यहाँ पर हैं। क्या आपकी राय है? क्योंकि यहाँ बताया जा रहा है गलतियाँ हैं, समस्याएं हैं, अव्यवस्थाएं हैं, पानी भरता है, सीवन नहीं है, बीमारियां फैलती हैं, मच्छर काटते हैं, डेंगू फैलता है, क्या बोलेंगे?
नहीं, ये वार्ड दो जो फैज़ुल्लागंज वार्ड दो का एरिया है, यहाँ पे सभी लोग रह रहे हैं, धीरे धीरे बसता जा रहा है।
जी। जी।
लेकिन यहाँ की जो मूलभूत समस्याएं हैं, जल निकासी है, सीवर व्यवस्था है, सड़क की व्यवस्था है, लाइट की व्यवस्था है, ये बिल्कुल अपर्याप्त हैं।
जी। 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 लाइट तो सरकार बोलती है चौबीस घंटे आएगी, राजधानी लखनऊ की बात कर रहे हैं आप।
हाँ, केवल कहने की बात है।
नहीं, खंभे और काल गलियों में खंभे नहीं
अच्छा।
अगर लाइट आएगी केवल सिंबॉलिक होगी,
हैं।
अच्छा।
वोल्टेज नहीं मिलेगा।
अच्छा।
आपके यहाँ लाइट से चलने वाले अप्लायंसेस प्रॉपर नहीं चल पाएंगे।
जी।
आपने कोई और एसेट लगा रखा है सुविधा के लिए, वो काम नहीं करेगा। सीवरेज व्यवस्था है, आपके घर का पानी निकल करके आपके दरवाजे के आमने सामने ही घूमता मिलेगा, उसको बाहर जाने का कोई बेयर अबाउट नहीं है।
जी। जी।
कहीं कुछ अगर थोड़े बहुत पोर्शन में विभाग ने बना भी दिया है तो वह पूरी तरह कार्यरत नहीं है, क्योंकि वो प्रॉपर रूप से बना ही नहीं है, इसलिए सम्यक ढंग से कार्य नहीं करता है।
अच्छा। जी।
वो भी वहाँ रहने वाले लोगों के लिए समस्या ही है।
जी। कॉलोनी डेवलप की गई है, यहाँ पर तमाम चीज़ें लोगों ने बताई हैं, पर अगर कॉलोनी की जो व्यवस्थाएं बताई गई थी वो सारी मिली हैं क्या?
नहीं, वो व्यवस्थाएं सारी यहाँ पे, चूँकि ये जो डेवलप किया गया है ये किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा ये सारी योजना चलाई जा रही है।
अच्छा।
उनका अपना व्यक्तिगत ज़मीन थी, उसमें उन्होंने पीस मिल्स में बनाया है।
जी।
तो यहाँ ऐसा कोई न प्रॉपर इसका लेआउट अप्रूव्ड है, न प्रॉपर कोई जगह है, न कोई निर्धारण है। मौखिक सारी बातें जब आप परचेज करने जाते हैं आपको सारी चीज़ें बता दी जाती हैं, रोड इतनी बनाएंगे, पार्क बनाएंगे, सीवर डालेंगे, नाली बनाएंगे, मतलब जो एक डेवलप्ड कॉलोनी इस कॉलोनी शहर में बनती है, बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर्स के लोग बनाते हैं, उनके हिसाब से देख करके जो मूलभूत सुविधाएं होती हैं या एलडीए जो अपनी कॉलोनी में बनाती है वो सब वर्बली बता देता है डेवलपर कि इन सारी व्यवस्थाओं के साथ हम ये कॉलोनी बसा रहे हैं, आप एक आवास लीजिए, आप प्लाट लीजिए, रहिए, आपके लिए सुविधाजनक होगी। और मजबूर आदमी जिस पे आर्थिक समस्याएं होती हैं वो थोड़ी बहुत सस्ते में कम में जो अपने रहने की जगह मिल जाए उस व्यवस्था के तहत आकर के अपना प्लाट ले लेता है, फिर समय के साथ बनाता रहता है। वो समस्याएं जो दस साल पहले थी वो आज भी हैं और मुझे लगता है ऐसे दस साल बनी रहेंगी, क्योंकि जिस भी स्तर पे जाएं आप, आदमी आश्वासन सब कुछ देता है कि हम कर देंगे, कभी election के बाद, कभी इसके बाद, कभी बजट आने के बाद।
अगर का, अगर कॉलोनी की बात करें तो एक मानक होता है, रेरा के अंतर्गत बताया जाता है ये मानक होने चाहिए, और रेरा से कॉलोनी कोई भी होता है उसका लेआउट और तमाम चीज़ें पास होती हैं, क्या सारी चीज़ें की गई?
नहीं, इतनी भी हमारी रेरा से सब संबंधित जो चीज़ें हैं उसका कोई अल्पानन सुनिश्चित है नहीं।
हाँ। कोई नहीं, ठीक, क्या बोलना चाहेंगे?
ये संजय सिंह
संजय जी से, संजय जी से, संजय जी।
कौन संजय जी, कौन?
ये
अच्छा।
और ये यहाँ
बताइए सर।
जी संजय जी।
नहीं, डेवलपर हम नहीं है, लेकिन हम उनके यहाँ काम देखते हैं।
अच्छा।
ये कॉलोनी जो है रस्तोगी जी की है।
अच्छा, रेरा से अप्रूव कराई है क्या?
अब
इसका लेआउट पास है रेरा से, मानक फॉलो करते हैं क्या?
नहीं नहीं नहीं, ये अप्रूव तो नहीं है, ये उनकी पैतृक ज़मीन थी।
हाँ, तो पैतृक ज़मीन को अगर डेवलप करते हैं तो उस पर सरकारी मानकों का पालन नहीं करेंगे क्या?
तो पैतृक ज़मीन थी, उसमें अपना उन्होंने सड़क वड़क डाल के प्लाट वाट का अपना भूखंडों को वितरित करके अपना किया है।
हम्म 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 तमाम समस्याएं लोग सुन रहे हैं, चीज़ें नहीं बनाई गई, पार्क नहीं बनाए गए, नालियाँ नहीं है, सीवर नहीं है, कैसे डेवलप करके कॉलोनी?
बाकी नहीं, काफ़ी काम किया गया, जैसे बीच वाली सड़क हमने बनाई है, इसके बाद भी कई सड़कें बनाई हैं, ऐसा नहीं है, काफ़ी नालियाँ भी बनाई गई, लेकिन यह है कि इतना बड़ा क्षेत्र है, धीरे धीरे डेवलप होगा।
हम्म अच्छा। हम्म अच्छा।
अब बाकी यह है कि <clears throat> जो जिम्मेदार व्यक्ति थे जिन्होंने प्लानिंग की है, दुर्घटनावश उनका एक्सीडेंट हो गया, ट्रेन से बेचारे नहीं रहे, दुखद समाचार है।
हम्म हम्म जी जी
अब उनके बेटे हैं, बच्चे हैं, सब अभी नाबालिग हैं, एक है बालिग है, एक अभी सत्रह साल का है, एक करीब बीस साल का है।
हम्म अच्छा। जी।
तो चीज़ों को बता दिया गया उनसे कि कुछ काम जो काम ही बाकी रह गए हैं वो कराया जाए।
हम्म जो नहीं हुआ, क्या आप रेरा के मानक को पूरा करेंगे जो कॉलोनी डेवलप करने के लिए बनाए गए हैं?
तो अब सड़कें तो हमने सब पच्चीस फीट की ही दी हैं, जैसे भी है इस एरिया में जितनी भी सड़कें हैं, आप अराउंडिंग चले जाइए, पंद्रह फीट पे लोगों ने प्लाटिंग किया हुआ है, यहाँ हमने पच्चीस फीट की सड़कें दी हैं।
जी। अच्छा।
आप इधर से गुजरे होंगे और गलियों से गुजरे होंगे, बारह फीट पंद्रह फीट पे प्लाटिंग हुई है।
हम्म अच्छा अच्छा।
यहाँ पे सब पच्चीस फीट की सड़कें हैं, सड़कें हमने चौड़ी दी हैं, बाकी नालियाँ भी बनाई हैं, काफ़ी सड़कें बनाई हैं, लेकिन ये लंबा क्षेत्र धीरे धीरे काम होगा, होता रहेगा।
हम्म हम्म
प्रयास भी कर रहे हैं, अब प्रयास करने वाले भी बहुत ज़्यादा कुछ काम करने वाले भी थे, लेकिन तब तक हमारे जो गार्जियन थे जो काम कर रहे थे, अब संयोग बस मतलब दुर्योग बस नहीं रहे।
जी। जो प्लाटिंग प्लाटिंग पे जो ये पानी भरा हुआ है, ये संक्रामक बीमारी की जड़ है, इसके लिए कब काम करेंगे?
इसके लिए सर नालियाँ बनी हुई, दिक्कत यहाँ पे आ रही है, सारी नालियाँ हमारी नाले से कनेक्टेड है, लेकिन जो नाला है, दिक्कत ये है कि नाला हमारी ज़मीन से ऊंचे बना हुआ है।
हम्म हम्म अच्छा।
अब ये देखिए, नाला बनाना तो कॉलोनी का वो नहीं है ना, क्योंकि भाई ये तो बड़ा एक प्लान है सरकार का कि अगर
कॉलोनी आपने डेवलप की है और नाले के लिए सरकार के पास जाएंगे।
नहीं, नालियाँ तो मैं बना रहा हूँ, लेकिन जो बड़ा नाला हम नालियाँ ले जाके गिराएँ कहाँ पे, एग्जिट नहीं मिल पा रहा ना हमें, ये चीज़ है।
अच्छा, तो इसके लिए आपने प्रयास किया?
हाँ, प्रयास भी किया गया है।
हम्म
<clears throat> सब।
देखिए ऐसा है, सरकार जब कोई सरकार उस कॉलोनी को बसाया मतलब उसमें मदद करती है जो सरकार के माध्यम से कॉलोनी बसती है।
जी। अच्छा।
ये तो अवैध कॉलोनी है।
अरे अवैध क्यों बोल रहे हैं? लोग बोल रहे हैं, आप अवैध बोल रहे हैं।
अरे अवैध, यहाँ कोई कह दे ये वैध कॉलोनी है।
अच्छा।
यहाँ मानक क्या है?
अच्छा।
यहाँ 25 बीघे की प्लानिंग की कॉलोनी है।
आप आप यहीं रहते हैं? हाँ हाँ।
मैं यहीं रहता हूँ। 25 बीघे की ये प्लानिंग है।
हम्म
सरकार ये कहती है कम से कम 30 परसेंट ज़मीन को छोड़ा जाए जिसमें रोड और पार्क हो।
हम्म हम्म हम्म
यहाँ 25 25 बीघे की प्लानिंग में कितने घर बनेंगे?
हम्म
यहाँ पे एक पार्क नहीं है।
हम्म
स्थिति ये है कि 20 फीट की रोडें दी गई हैं, जैसे आप बोल रहे हैं 25 फीट की रोड दी गई।
अच्छा। अखिलेश जी खड़े हो जाइए थोड़ा, आप भी थोड़ा बता दीजिए।
मैं दिखाऊं, मेरा जिस पे प्लाट है वो 20 फीट की रोड है।
अच्छा।
यहाँ पे ये होता है कि आज आपकी 20 फीट की रोड दी गई, कल उसको 22 फीट की कर दी गई।
हम्म
अगर चार लोगों ने कर दिया। आप पूछिए इन्होंने किया नहीं किया?
अच्छा।
जी, योगी जी ने एक नियम निकाला था कि जो भी कॉलोनी बसेगी उसका नक्शा रजिस्ट्रार ऑफिस में रखा जाए, पास करा के, और तब उस पर कॉलोनी विस्तार की जाए। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं किया गया। उनका एक कथन था कि उस उस हिसाब से अगर होगा तो कभी कोई ना तो प्लाट नंबर बदल सकता है और ना तो रोडें बदल सकता है। लेकिन यहाँ बीस फीट की बाईस फीट की जा रही, जिस पर कोई आवाज़ नहीं उठाई गई, वो बीस ही फीट रह गई। यहाँ पर कोई भी व्यवस्था नहीं है। आपके सामने पानी भरा हुआ है। मेरा प्लाट उस रोड पे है जिसमें बरसात होती है तो कार से आदमी नहीं निकल सकता, मोटरसाइकिल से तो जाने दीजिए। और यहाँ रेट क्या है, आपने इतनी सभा से बातचीत किया, पच्चीस सौ रुपये का रेट यहाँ पे लिया जा रहा है प्लाट का। हम लोगों ने सर्किल रेट नंबर एक में लिया जा रहा है, बाकी सब नंबर दो में लिया जा रहा है। जो ये कॉलोनी बनाया है, जिसने ये कॉलोनी बनाया है, वो यहाँ साल भर में बारह पंद्रह, एक मिनट नहीं, आप हैं उनके कार्यकर्ता, बारह से पंद्रह मकान पूछिए बना के बेचते हैं।
वो वो गुजर गए हैं। हाँ। अच्छा अच्छा।
और रेरा से क्या पास कराया नक्शा?
बोलिए।
रेरा से नक्शा दो मकान बनाने पर भी नक्शा पास होना चाहिए। क्या आपने रेरा से नक्शा पास कराया?
जी।
शुक्ला जी मेरे, अजीत शुक्ला मेरे छोटे बड़े भाई हैं, ये ये सारे कथन लेकर के इनके ऑफिस गए रस्तोगी जी के, इनको इनकी वो बेइज्जती की गई जो इनके आप चेहरे से भांप सकते हैं।
जी।
हमारे साथ में खड़े हैं अजीत शुक्ला जी, इधर आइए। वो पानी को लेकर के गए थे कि यहाँ
यहाँ लोगों लोग जो मिलने जाते हैं उनसे मिलना नहीं मिल, मिलने नहीं दिया जाता है।
उनको भगा दिया गया, अभद्रता की जाती है।
और इस पानी के लिए रस्तोगी जी से एक बार नहीं कम से कम पचास बार कहा गया। जब ये कह रहे हैं कि नाला नहीं बना जब ये नालियाँ बनवा रहे हो तो तुमको नहीं पता है ये नालियाँ कहाँ गिरेंगी जाके?
भाई इसकी व्यवस्था कॉलोनी के जो जो कॉलोनी बसाता है वो इसकी व्यवस्था करता है।
तुम्हारे प्लाट में भरेंगे ये तुम देखोगे या हम देखेंगे? ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि अगर नाली बन रही है तो ये हमारा पानी कहाँ जाएगा?
ठीक है।
ये सब रोडें जो बनवाई गई हैं हम लोग जो है मेहनत करके कोटे से लेके आए उन्होंने यहाँ पे एक रोड नहीं बनाई है।
अच्छा।
उनका आदमी यहाँ देखने नहीं आता है।
सभी रोड आप चेक करा लो, ये एमएलसी कोटे से है, डॉक्टर अशोक वाजपेयी एमएलसी थे, उन्होंने अपने कोटे से बनवाई, उनके अथक प्रयासों से ये स्ट्रीट लाइटें लगी और इस समय प्रेजेंट विधायक साहब ने शायद ये रोड बनवाई हो।
उन्होंने एक रोड यहाँ पे नहीं बनाई है। ये सब हम लोगों की जागरूकता की वजह से, हम लोगों की परेशानियों की वजह से हम लोग खुद लेके आए हैं, ठीक है। और जो ये बनने चला, इनका कोई आदमी यहाँ देखने तक नहीं आया है कि पानी कहाँ गिरेगा, कहीं कहाँ कोई लेआउट का कोई कुछ दिखाया ही नहीं है।
ठीक है, जानकारी कर लेता हूँ।
कैसे क्या बने?
पचास एक मिनट, यहाँ जो मकान आप लोग बना रहे हैं, जो यहाँ के कॉलोनी डेवलपर हैं रस्तोगी जी, उनके संजय यादव जी कार्यकर्ता हैं।
जी।
ये यहाँ मकान बना रहे हैं, तीन तीन मकान, दो दो मकान एक साथ बना रहे हैं। रेरा से नक्शा पास की कोई वो नहीं, कोई कि कहीं से नक्शा पास नहीं कराया।
और 50 लाख लाख रुपए का एक हज़ार स्क्वायर फीट मकान बेच रहे हैं।
मकान बेचते हैं,
आप बताइए, जो 50 लाख का मकान खरीदेगा उसके घर के सामने इस तरीके का पानी भरा होगा? ये आप इधर जरा कर दीजिए, ये 45 लाख का मकान बिका है और बगल में पानी भरा हुआ है। अब वो बेचारे कह नहीं सकते, अगर अपनी आवाज़ एकता में उठाएंगे, इसीलिए मीटिंग रखी गई है। डेंगू
आपने आपने इस कॉलोनी को अवैध कहा, अवैध था तो क्यों मकान इसमें लिया?
जी, मैंने प्लाट लिया क्योंकि मुझसे वादे किए गए कि इसको वैध किया जाएगा, इसमें इसमें मानक के अनुसार 30% जमीन छोड़ी जाएगी,
वादे किए गए। हाँ, ये सब जितने लोग बैठे हैं छोड़ी जाएगी।
छोड़ी जाएगी, पार्क छोड़े जाएंगे।
इसलिए हमने लिया। मैं अधिवक्ता हूं पेशे से, मैंने 2011 में प्लाट लिया था जब यहाँ पे खेत था जी, तो मुझसे कहा गया था कि यहाँ 30 फीट जमीन छोड़ी जाएगी, तब मैंने यहाँ पे प्लाट लिया था।
जी जी, तेरह साल पहले। ठीक है, कुछ कहेंगे इस पे? तमाम आरोप लगाए गए, खड़े होकर बोलिए।
अब सर डेवलपर तो मैं हूँ नहीं, मैं तो उनका काम देखता हूँ, है ना, मैं उनका काम देखता हूँ।
नहीं, तब भी तब भी तब भी बोल सकते हैं, जिम्मेदार तो जवाब तो देना ही पड़ेगा।
<clears throat> देखो ये तो नहीं कहा जा सकता कि उन्होंने कोई काम नहीं किया है, और भी लोगों से।
नहीं, आप बता रहे हैं रोड आपने बनाई है, बोल रहा है कि एमएलसी कोटे बनी है, विधायक कोटे से बनी है।
कौन से मैं बता दे रहा हूँ कौन सी, ये अब इतने लोग बैठे हैं, कोई बता दे कि ये बीस सेंटर की जो सड़क बनी है किसने बनाया है।
अच्छा
<clears throat> अगर कोई झूठ ना बोले तो ये बता दे बीस सेंटर की सड़क ये किसने बनाई है, हमने तो बनाई है।
अच्छा अच्छा, सामने।
इसके बाद दो सड़कें हमने बनवाई हैं, ऐसा नहीं कि कुछ काम नहीं हुआ है, काम हुआ है, <clears throat> काम हुआ है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये बताइए कि जो ये पानी भरा हुआ है, लोगों की शिकायत है,
इसके लिए मैं बोरा जी से प्रयास कर चुका हूँ, इस पर सीवर की बात हो गई है, वो भी अभी एक हफ्ते में काम शुरू हो जाएगा।
हम्म हम्म, क्या ये आप किस तरह पानी निकाला नहीं जा सकता है? इसके लिए इसके लिए विधायक चाहिए आप, इसके लिए पार्षद चाहिए आपको?
नहीं नहीं, इसके इसके बाद नाली बनी हुई है देखिए, लेकिन नाली नाले से कनेक्ट है। अब नाला इतना डंप है कि उसमें पानी जा ही नहीं रहा, बैक मारता है।
हम्म, तो नाले की व्यवस्था कब सुधारा जाएगा?
भैया अभी बरसात नहीं हुई तब ये हाल है।
देखिए जो बृहद नाले हैं, जो बड़े नाले बड़े स्तर के होते हैं, जो बड़े स्तर के नाले हैं वो तो सरकार का काम है ना।
तमाम तमाम यहाँ पर लोग कॉलोनी का अवैध बता रहे हैं, क्या जवाब देंगे?
नहीं, इस तरह से देखिए तो पूरा फैजुल्लागंज जितनी प्लाटिंग हुई सब अवैध है।
हैं?
अगर ऐसे आप कह रहे हैं तो पूरा फैजुल्लागंज ऐसे बसा हुआ है। आप किसी कहीं भी चलिए,
नहीं नहीं, मैं मैं पूरे फैज़ुल्लागंज की बात नहीं करूँ क्योंकि मैं यहाँ वर्तमान में खड़ा हूँ, यहाँ के निवासी बता रहे हैं।
हाँ तो यहाँ भी आप बाएं चले जाइए, श्याम विहार चले जाइए, आप नौबस्तर चले जाइए, कहीं सब कहीं ऐसे प्लाटिंग हुई जैसे सबकी हुई वैसे यहाँ पे हुई है, कुछ यहाँ अलग नहीं है, सब ऐसे सब ऐसे ही हुआ, जैसे स, जैसे सबका जैसे सबका हुआ इसी तरह सभी भी हुआ है।
अच्छा अच्छा, सबने अगर ऐसे कर लिया है तो आप भी नहीं करेंगे, है ना? बिना लेआउट के, बिना रेरा अप्रूवल के हैं। चलो ठीक है, और कुछ बोलना है
हाँ जी।
सर वही सड़क हमारा रिकॉर्ड,
बता दीजिए, आप भी बता दीजिए, मैं समय
हमारे गली का सड़क बहुत ख़राब है, वहाँ पानी भर जाता है और पैदल चलना और सड़क गाड़ी निकल लेकर भी चलना बड़ा मुश्किल है।
अच्छा। ठीक है,
इसलिए हम चाहते हैं कि ज़रा आप सड़क रिकॉर्डिंग करके दिखा दीजिए हमारा।
हम्म,
हाँ, एक बार दिखा दीजिए सर, एक मिनट लगेगा बस।
दिखा दूंगा मैं, ठीक है।
हाँ ठीक, ओके thank you.
और कुछ भैया कुछ बोलेंगे?
नहीं, यही जो जो बता रहे हैं वो
नहीं, अवैध
जी
एकदम सही बात है। अगर आप एक बार देख लेते हैं वो रोड, हम लोग कितना किस तरीके से सर्वाइव कर रहे हैं उस पर।
जी, मैं देख लूँगा, मैं भी अलग से देख लेता हूँ। जी
बहुत परेशानी होती है, बरसात होती है तो निकलना मुश्किल है। अभी लोग गिर जा रहे हैं वहाँ पे, जीव जंतु आते हैं।
बच्चे गिर जाते हैं उनको जो
सामने जो है प्लाट के सामने जो है इतना ज़्यादा जो है वो लगा हुआ है, झाड़ी झंखाड़ है, तो कभी बनबिलार आ जाता है, कभी सांप आ जाता है, ये सब आ जाता है। और बाकी रोड तो सेम पोजीशन है, रोड तो सब बहुत ख़राब है।
ठीक,
हमारे पास की रोड रोड और सड़क सब जाम है। नाली नाली में कीड़े बजबजा रहे हैं।
अच्छा,
झाड़ियाँ कोई काटने का नाम नहीं लेता है, चाहे जानवर हो चाहे कोई कैजुअल्टी हो जाए, किसी कोई जिम्मेदार नहीं है।
ठीक है,
आप उसकी व्यवस्था कराएं।
ठीक है।
जी।
तो यहाँ पर फैज़ुल्लागंज द्वितीय में हमने जनता की राय जानी, तमाम बातें यहाँ बताई गई, कॉलोनी को लेकर तमाम तरह के आरोप लगाए गए, ये तक कहा गया कि कॉलोनी अवैध है। अगर अवैध है तो यहाँ पर डेवलप कैसे हो रहा है, सरकार की नज़र में क्यों नहीं है, योगी सरकार की जीरो टॉलरेंस नीति की यहाँ पर हवा क्यों निकल रही है, ये भी गौर करने वाली बात है, क्योंकि यहाँ पर जनता रहती है। अगर वो बीमारी से ग्रसित है, पानी समस्याएं हैं, सड़क की समस्याएं हैं, उनका निदान क्यों नहीं हो रहा है, जिम्मेदार क्यों आंखें मूंदे हुए हैं, पार्षद क्यों आंखें मूंदे हुए हैं, विधायक का ध्यान क्यों नहीं है, ये भी बड़ा प्रश्न है। पर यहाँ पर चूंकि Cnews Bharat टीम हमेशा जनता की समस्या को उठाती है, उठाती आई है, और उठाएंगे भी, क्योंकि यहाँ पर बात जनता जनार्दन की है। तो जनता जनार्दन में आज हमें जाना यहाँ पर लोगों की समस्याओं को, व्यवस्थाओं को, दिक्कतों को, और वो व्यवस्थाएं जो यहाँ पर यहाँ के लोगों द्वारा ही पैदा की गई है। आने वाले समय में इसका क्या निदान होगा वो समय बताएगा। पर एक बात तो स्पष्ट है कि यहाँ पर कार्रवाई जरूरी है, वो कार्रवाई जो नजीर बने, जो बताए कि वास्तव में अगर आप व्यवस्था को फैलाएंगे तो उसका भुगतान भी आपको करना पड़ेगा। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, Cnews Bharat, लखनऊ।
इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.